हेगाईज वेलकिम बैक टुमा यूट्यूब चैनल बेबी हल्थ काईड दोस्तो छे महीने पूरे होने के बाद सात्वे महीने में शीशु को मा के दूद के साथ साथ कुछ ठोस आहार खिलाने भी शुरू किये जाते हैं यह कह सकते हैं कि अब बच्चे का डाइट चाट शु चीशे होती हैं इन सब के लिए शीशु को बरपूर पोशन की अविश्यक्ता होती है जो उसे मा के दूद के साथ साथ ठोस आहार से मिलता है अगर आपका बच्चा भी साथ महीने का हो गया है तो जालने कि उससे दिन भर क्या खिलाना चाहिए और साथ महीने के शीशु के लिए टाइट चार्ट कैसा होना चाहिए तो चलिए जानते हैं नमबर एक एक दिन में कितना खिलाए खाना दूस्तों साथ महीने का बच्चा दिन के तीन बार ठोस आहार और उसके बीच दो बार स्नैक्स खाता है शीशु को सुबा और रात को दूस जरूर पिलाए और दि तो आप खाने की कुएंटिटी बढ़ा सकते हैं शीशु इसके साथ दिन में लगभग आठ सो से नभे मिली प्रेस्ट मिल्क या फॉर्मला मिल्क भी पीता है नमबर दो बेबी के पहले हफ़ते की डाइट नमबर एक शीशु को सौम बार को सुबा दस से ग्यारा के बीच म ओट्स और सेब का दलिया खिलाएं इसके बाद दोपहर दो से तीन बजे डाल का सूप दें और छे से साथ बजे केले को मैश करके दे रहें जिससे की उसका पेट भरा रहेगा नमबर दो मंगलवार को सुबा ओट्स और सेब का दलिया खिलाएं और फिर दोपहर को मैश किये हुए आलू और फिर शाम को स्मूधी दे सकते हैं 3. बुद्वार को सुबा ओट्स और सेब का दलिया खिलाएं और दुपहर को मटर की प्यूरी और दाल का सूप पिलाएं 4. इसके बाद गुरुवार की सुबा मैश किये हुए आम, दुपहर को ब्लेंड किये हुए दाल चावल और शाम को मिक्स वेज सूप पिलाएं 5. शुकरवार की सुबा स्मूदी दुपहर में मैश किया हुआ गिया और शाम में सेब की प्यूरी खिलाएं 6. शनिवार के दिन सुबा के समय बच्चे को चार से पाँच पनीर के टुकडे दुपहर को दाल का सूप और शाम को मैश किया हुआ केला खिलाएं नमबर साथ रवीवान की सुबा, मटर की प्यूरी, दुपहर को गीये का सूप और शाम को मैश किये हुए आलो खिला सकते हैं तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ, मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूँगी एक नियोग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केर इन बाबाई